तो आज हम लोग इंडियन बाइक ड्राविंग 3D में बनने जा रहे हैं सबसे फास्टेस सूपर हिरो दा फ्लेश भाई यार क्या ट्रेनिंग हो गई आज तो मेरी गाईस आपको पता है अज क्या है आज हमारे महले का रणिंग कॉम्पेटिशन है आज हमारे शहर में भाई रेस होने वाली है बहुत ज़्यादा ख़दरनाग और जो भी उस रेस को जीता है उसको मिलेंगे पूरे 10,000 रुपे तो यह रेस चालू ही होने वाली है तो इस पॉइंट पे होने जारी है हमारी रेस जहां पे हम लोग होने जारी है पांच लोग और ये है स्टार्ट लाइन और ये है हमारा फिनिश लाइन काफी लंबी रेस है लेकिन जो सबसे तेज भागेगा वो जीत जाएगा रेस में पाटिसिपेट करेंगे हम पाँच लोग हम पाँचों रेडी हैं आप देख सकते हो क्या लगता हैगा इस कौन जीतेगा यार कमेट में अभी से बता दू 3,2,1 लेट्स गो रेस चाल हो चुकी है और ये लोग तो अल्रेडी मेरे सा आके जा रहे हैं यार कितनी तेस वाक्त हैं ये लोग भाई मतलब कहा निकल गए यार अभी तो मेरे जास्ट आके जा इतनी जल्दी ये लोग पता नहीं कहां पहुच गए रेस जीत भी गया ये भाई ये क्या भाग रहा है ये घोड़ा है क्या इतनी तेस सब आगे निकल गए यार मैं सबसे लास्ट मेरे गया यार यार मेरे को चोड़ना नहीं चीता स्पोर्ट यार आज यह हालत हो चुकी है कि मैं इन जैसों से हार रहा हूं यार मैंने फालतु ही गलती कर दी यार स्पोर्ट छोड़के अब मुझे वापिस से ट्रेरिंग करनी चाहिए वनना इन लल्लों से हारू तो हम लोग completa ंबी के विले और्स तो सचमे फ्लेश बनने का मौका है मेरे पर अमलों फ्लेश बन सकते हैँ यार अपने फोन में फ्लेश सर्च करना है फ्लेश बनने की सब सर जयादा जरूरत मुझे है यार मैं लास्ट आया हैACE में तू क्यों बन रहा है बाई यार क्या बेशती यार मतलब यार दे दो यार ऐसे तो मत करो यार चलो ठीक है मान गए ये लोग तो मुझे यार अभी क्या है मैं सबसे लास्ट में आयदा ना तो मुझे अब बहुत ही कठीन ट्रेनिंग करनी पड़ेगी एक बेसिक लेवल की फिटनेस पर आने के लिए तो मुझ पर जब मैं पास होंगा इनके टेस्ट में तब जाके ये मुझे फ्लेश की पावर्स देंगे तो साथ दिन बीच चुके हैं मुझे भी अब लग रहा है कि मैंने काफिस ज़्यादा मेनद कर लिये और कुछ तो इंप्रूव्मेंट आया होगा मेरे में मैसेज भी आ चुका है मेरे को तो मैसेज मुझे यह आया है कि पहले मुझे बाकी टेस्ट करने है उसके बाद मेरा फिजिकल टेस्ट होगा ओके तो सबसे पहले यहां पर एरपूर्ट की एक वीडियो है तो एरपूर्ट के अंदर एक सीक्रेट लैब है इस लैब का रास्ता उपर वाले फ्लोर के गेट से है और फिर हमें अंडरग्राउं जाना पड़ता है थोड़ा सा और यह है वो लैब जहां पे हम लोग को बह यह कार में रखके ले आऊ लेकिन कार क्या रैम्स के उपर चड़ पाएगी मैं आज ट्राइगर कर के देखते हैं मुझे लग तो रहा है वैसे मैंने गल्दी कर दिये वाइब राए करके देखने में क्या जाता है भाई पहली जंप यह नहीं हो और पहली जंप बहुत भी बहुत बहुत ज्याते हैं तुक्यë में उपर आया हूं गाyes, मतलब मुझे लगे नहीं रहा है, मैं उपर आ पाऊंगा, और यह भी मुझे लगा नी था कि मैं इस रहे हम के उपर चड़ पाऊंगा, लेकिन अब मुझे लग रहा है शायद से रास्ता इजी हो सकता है अगर मैं आगे वाले रैम पे पहुच पाऊं तो देखते हैं क्या हम लोग जा पाते हैं ठीके तो आज चुका है पॉइंट यहां से उतरते हैं और ये गई मेरी गाड़ी नीचे क्या फिर से तुका लग पाएगा हमारा एक और बार करके देखते हैं अच्छा इस बार तो मैं सही आगया हूँ लेकिन मेरी गाड़ी लैंड होते ही पलट गई और ये आई और अपने आप एकसलेरेटर देके नीचे गिर गई फिर से आचुका हूँ मैं इस गोल-गोल गुमने वाले रैम पे इस बार मैं ने थोड़ा सा लेट कर दिया है गाड़ी उचकी तो लेकिन हम लोग आचुके हैं उपर बस हम मुझे धीरे-धीरे करके इसको सीधी करनी है लेकिन अब मुझे लगनी रहा मैं इससे आके जा पाऊँगा क्योंकि आगे वाली जम बहुत ज़्यादा दूर है और ये कार में इतनी पिक अप और स्पीड होगी नहीं या किसी भी कार में नहीं होगी भाई की वो डायरेक्ट वहाँ पहुच पाए तब भी एक बाद ट्राय करके देख लेते हैं ट्राय करने में कुछ नहीं जाएगा करते हैं स्पीड आप बाई स्पीड तो ही नहीं लो यहीं गिरेगी यह नहीं पहुचने वाली बहुत बड़ी गलती करी मैंने आज के बाद लंगा इनी कार मैं जा रहा हूँ अपनी बाईक लाने तो इस बार आ चुके हम लोग पलसर RS 200 पे तो चलो फिर इसको लेके जाते हैं और यह तो बहुत जादा आराम से पहुच जाएगी इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी वैसे बाईक और कार में फरक तो है यार बहुत इसको मैं फुल स्पीड में नहीं पे चला रहा हूँ तो अभी बहुत जादा आराम से पहुच जा रही है और अब बस हम लोग को एक और जम माननी है लेकिन यार मुझा आइडिया है नहीं कि कितनी दूर माननी पड़ेगी तो हम लोग थोड़ी स्लो ही चलते हैं ना पता चले जादा तेज करा और मैं आके निकल गया यार जादा धीरे कर दी लग रहा है यार थोड़ा पहले में गिर गया फिर से स्टार्ट करना पड़ जाएगा इस बार मैं तेज भागाने वाला हूँ इस बार अगर मैं आके गिर गया ना तो फिर मैं थुड़ी और दीरे कर लूँगा लेकिन इस बार मुझे लगता है मैंने बहुत सही किया है और परफेक्ट लेंडिंग हुई है तो यह है हमारी मशीन गाई इसको डखने के लिए मैं कहा ला रहा था क्योंकि यह इतनी बड़ी है बाइक में तो जाएगी नहीं लेकिन अब मैं इसको टोकर वा लूँगा किसी और से 200 रूप एक्स्टर जाएंगे लेकिन कोई दिक्कत नहीं है मशीन भी काफी जादा बड़ी है और फ्रेजाहिल भी होगी तो भाई बिल्कुल केरफुल इसको लेजाना पड़ेगा मशीन तो मैंने भीजवा दिया लैब पे अब अपन भी चलते हैं और नेक्स आइटम क्या है वो भी देख लेते हैं तो नेक्स हम लोग को ये पिस्तॉल ले जानी है जो की पार्टिकल एक्सिलरेटर का काम करती है मतलब ये भी वहाँ पे काम आईगी लैब में इसलिए ये रॉक्त हैं हम लोग और यह यह क्या है यहाँ पर यहाँ यह लेबर की शैडउ अभी यह लेवर नहीं है यह तो स्पाइडर है भई यहाँ पे स्पाइडर छोड़के रखे हैं तुम लोगोंने ओए-धाग कर रहे यार इनको मानने ठीब यहार और पड़र पर स्पाइडर चोड़ के रखें ताकि वो पिस्तल को कोई असानी से लेके नहीं जाब पाए यह तो बहुत घदनाक प्लैनिंग है लेकिन अच्छा है मैं अपने साथ लेके घुमता हूं तो यह स्पाइडर्स को तो मैं मार दूंगा बट देखके यार स्पाइडर बहुत ज्यादा बड़े मैं लगा रहे हैं और मुझे लगता है मैंने सारे स्पाइडर्स मार दिये यार कितने व्लार की है यह बिल्डिंग मुझे लग रहा है मैं चार तो पहले से चड़ी चुका हूं तो मिल चुकी है मुझे यह पिस्टल जो की पार्टिकल एक्सिलरेटर का काम करेगी इसको उठाते हैं जेब में डालके चलते हैं चल अब नीचे उतरते हैं मुझे लगता नहीं और कोई ज्याद मालूम नीटा मारो इन लोग को जल्दी भाई कहां थे यह लोग कहां चुपे वे थे यहां से निकलो पहले तो जल्दी से उसके बाद मैं देखोंगा अगला टास्क यह यह जगा सेफ लग रही है मुझे यहां पर देख लेते हैं तो यहां पर हम लोग को भाई ले जाना है यह चाहिए लेगी घर के अंदर जाने के लिए और कार मेरे सामने लेके घूम रहा है तो चलो रोको इसको भाई रोक ले रोक ले चलो कार दे देना अपनी दो मिनिट के लिए वैसे पर्मारेंटी ले लेता हूं तुम लोग बाद ने पता नहीं कहां भग जाता ह तुमारी कार जासे लेलो अब क्वह घर कॉनसा है हम लोग को डुणना पड़ेगा वैसे उस घर के पीछए एक पेड़ होगा जो जो कि मुझे दिख रहा है उसके पीछए ग्रीन गर का घर होगा ठीक है तो मुझे दिख चुका है यहां पर पेड़ भी-एंग इक भी घर घर भी है तो आगे वाले घर की है फोटो मतलब ये घर नहीं तो ये घर और मुझे लग रहा है शायद ये गराज की है वो फोटो तो इस गराज पर चिपकाते हैं गाड़ी और करते हैं एक्जिट बिल्कुल सही निकला हमारा अनुमान और ये तीन केमिकल्स यहीं पर पड़ है इनको लेके चलते हैं तो टास्क हमारे हो चुके है लेकिन एक टेस्ट जो स्टार्टिंग में लोगों ने बोला था फिटनेस का वह अभी भी बचा हुआ है तो वो टेस्ट मुझे देना है वो टेस्ट क्या है वो अभी मालूम चलेगा यार इसमें लिखा है कि हम लोग यो रेस हारे थे ना अब उन्हीं लोगों से हमें रेस जीतना है तो ठीके मैं यहाँ दो लोगों को यहाँ पर पकड़ता हूं अपने पीछे दोड़वा था हूं ठीके एक इनको और एक और किसी और को अब इनके सामने मैं दौड़ूंगा तो मुझे मालूम चाहिए गा कि क आप देख सकते हो अभी बिल्कुल बगल में खड़ें अब मैं फूल स्पीड में दोड़ना चालू करता हूं और एरपोर्ट है हमारी लाइन देखते हैं कौन सबसे पहले पहुसता है वैसे मैं ही पहुचूंगा मुझे लग रहा है मैंने काफी ज्यादा ट्रेनिंग करी थी तो यह आ चुका हूं मैं और आप डिस्टेंस देख सकते हो काफी ज्यादा है मतलब कि मैं बहुत तेज दोड़ने लगा हूं इन लोगों से कुछ नहीं है लोग और मैं हो चुका हूं पास फाइनली चलो भाई मेसेज आ गया है पास का अब तुम लोग ने बहुत माल लिय है अब मेरी बारी अब इन दोनों को जल्दी से ध्यार करो क्या होगा भाई स्त्राइến अब हुझक Cle Fazer कैसे में अब यह मुझे पा thou आपह पैनी और तो सीडी हम लोग चड़ना है और एस गेट के अंदर घुसना है तो सीडी चड़के मैं ज़का हूँ यह रहा सेज चलत है इसके अंदर तो मैंने गाइस पूरी machine set कर दी है particle accelerator पूरी ready है काम करने के लिए मैंने क्या किया है मैं आपको बता देता हूँ ये तीन जो chemical है ये मैंने डाले इस वाली machine के अंदर ठीक है इस वाली machine के अंदर डाले मैंने और ये मैंने कैसे डाले ये हमने डाले हमारी pistol से जो हम लाये थे particle accelerator वाली पिस्टल ये वाली क्यूंकि डायरेक्ट वो डलते नहीं है तो इस pistol से मैंने उस मशिन के अंदर डाले सारे chemical फिर उस मशिन से मैंने shoot किया भाई वो सारे chemical ये सामने आपको point दिख रहा है यहां से shoot होता है स्टार्ट लेट्स गो यार मशीन चालू कि नहीं हो रही भाई स्टार्ट तो मैंने दवा दिया है इसको क्या हो गया चालू हो गई हो गई भाई यह हिल क्यों रही यह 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 अरे नहीं यह क्या हो गया भाई मैंने खराब करती मशीन यार भागो यहां से जल्दी यार वो प मैंने क्या कर दिया यार इतनी बड़ी यह भाई लाइटनिंग हो रही है यार मैंने लग रहा है कुछ तो गडबड कर दियो बहुत बड़ी जल्दी भागते हैं यहां से यह क्यों हुआ था भाई मेरे पर तो बिजली गिर गई थी यार ये क्या हो गया मैं लाल कैसे हो गया भाई मेरे उपर फ्लैश का सूट लगता है कि बिजली गिरने के वज़े से मेरे उपर फ्लैश की पावर साथ चुकी है भाई मेरे उपर पूरा फ्लैश का सूट आ चुका मेरे अंदर अCH Georgia है अब बस असा लग रहा है कि ढाणना चालू करते हूं हूँ और में बहुत ज्यादा दूर भॉच जाऊंगा एक स्पीड आ रही है मेरे अंदर बस मैं दोनना चालू करता हूं वारमप हो चुका है मेरा चलो मेरे पेरों रेडी हो जाओ वाई क्या स्पीड है यार मेरे पीछे के फ्लेश हटा दिये मैंने ताकि आप लोग दिख सको कि मैं कितनी जादा तेज भाग रहा हूँ अलगी एक स्पीड हो भाग रहा हूँ यार एक और चीज में आप लोगों को दिखाता हूँ कि अब मैं किसी भी चीज के आर पार जा सकता हूँ वो भी बहुत जादा आराम से एक बार मैं आप लोगों को भी मेरा पीओ भी दिखाता हूँ कि जब मैं इतनी स्पीड में भाग रहा हूँ ना तुम मुझे कैसा दिख रहा है सामने का ये देखोगा जी तुम ज़्यादा खतरनाक दिख रहा है भाई ऐसा लगता है कुछ दिखाई नहीं दे रहा है अब बस हम लोग जाते जा रहे हैं और अब चेक करते हैं हमारी ultimate power जो की है time travel की power क्या मैं future में जा सकता हूं इस speed में मैं मैं आ तो चुअ हूं किसी बलैक डेमंशन में पता गां जा रहा हूं बसक्सी टाइम के तरह बढ़ता जा रहा हूं और मैं आ चुगा हूं मेरे घर पे ये क्या हुआ भाई मेरे घर पे तो आ गया मैं लेकिन मेरा सूट का है अरे यार मैंने घलती कर दी मैं future के जगा past में आगया भाई और मेरा सूट ही चला गया मेरे से यार क्या खिया मैंने यार पावर चली गया यार मेरी भाग के देखूं क्या सूपर स्पीड भाई ये कौन जी स्पीड है जी भाई नहीं यार गई मेरी पावर मैं गलती से पास्ट में आ गया फ्यूचर की जगे जहां पर मेर देखने के लिए और मेरी पिछली वीडियो आपको देखने हो इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D की तो आपकी स्क्रीन के उपर आ रही होगी देख लो दबाके